हेलो स्टुडेंट्स, गुड मॉर्निंग, मैं रितिका कस्याप, आज आपको कक्षा फोर के पहले पाट का प्रश्ट उत्तर बताऊंगी, यानि मौखिक प्रश्ट उत्तर बताऊंगी तो चलिए बच्चों, सुरू करते हैं, मौखिक प्रश्ट उत्तर हमारा प्रश्ट है, चिडिया कैसे बोलती है? इसका उत्तर है, चिडिया चीची की आवाज में बोलती है चिडिया किस आवाज में बोलती है? चीची की आवाज में बोलती है अब मारा खौन नमबर कुशन है चिडिया सुबह क्यों आती है इसका उतर है चिडिया सुबह हम सभी को जगाने के लिए आती है अब मारा तीसरा यानि गान नमबर कुशन है सुबह सभी को क्या करना चाहिए इसका उतर है सुबह सभी को जल्दी उठकर प्रकृति के सुख को प्राप्त करना चाहिए इसके सुख को प्राप्त करना चाहिए अब मारा घौन नमबर कुशन है इस कविता के कभी कौन है इसका उतर है इस कविता के कभी मधु सूधन साहा है कौन है मधु सूधन साहा है बच्चो मैंने अभी आपको मौखिक के कुछ प्राश्न के उतर को बताया है मौखिक प्राश्न उतर अभी आपको बताया है अब हम दूसरा पढ़ते हैं कभीता की पंक्ती पूरी कीजिए किसकी पंक्ती कभीता की तो कभीता है हमारा रोज सबेरे चिडिया आती चीची की आवास लगाती हमने लिखा यहाँ पे चीची की आवास लगाती आगे देखिए देखो यहां भरना है सूरज निकल गया है धूप द्वार पे तुम्हे बुलाती यह हमारा खौनमबर है अब हम आते हैं यहां पे खौनमबर अब यह दूसरी पंक्ती है आओ आओ चलो दूर तक टहले अब यहां भरेंगे हम खुली हवा में पलभर रहले अब यहां दिया होगा किर्णों से हम यहां भरे हैं कुछ उनका सुन ले फूलों से कुछ अपना कह ले यहां देखिएगा फिर से एक बार खुली हवा में पलभर रहले और यहां पे दूसरी में दिया होगा कुछ उनका सुन ले फिर यहां मैंने भरा है, कुछ अपना कह ले अब हमारा next page है अब हमारा दूसरा question है सही सब्दों के सांथ जोडे मिलाएं आब यहां दिए चुडिया चुडिया क्या करती है? सभी को सुब़ उठाती है दूसरा है खुली हवा खुली हवा कैसी होती है ताजगी से भरी होती है यहां मैंने पहले से ही मिलान कर दिया है तीसरा है नदी का मुहाना नदी का मुहाना कैसा है सुबा को बहुत सांथ होता है नदी का मुहाना सुबा को बहुत सांथ होता है आप यहाँ पर दिया सुबह जल्दी उठने वाले सुबह का हर सुख प्राप्त करता है किर्णों से कुछ उनका हाल चाल जान ले फूलों से कुछ अपनी बातों को कह ले इसे आप मिला लिजेगा और अच्छे से याद कर लिजेगा